नमस्कार दोस्तो स्वागत है आपका आपके अपने चैनल प्रेम की सक्ती में अगर कुंडली में लगने इस्थान में चंद्र की इस्थिती और छटे और ग्यारेवे इस्थान में स्वामी राहु के प्रभाब के कालन व्यक्ति सराब के नशे में टूप जाता है और साथ ही ब्यक्ति की कुंडली में मंगल दोस है तो वह मासाहार के अतेदिक सेवन का आदी हो जाता है किसी भी तरह के नसे के लिए राहु वेजिमेदर होता है राहु यदि पहले दूसरे और बारह में इस्थान में है तो इंसान नसे का आदी हो जाता है नसे के आदिव्यक्ति सिग आप उसके घरवाले अत्यदिक परेशान होते हैं नसे परलगाम लगाने के लिए यह उपाय आप अपना सकते हैं नसे की नलत को छोड़ने के लिए आप एक मुखही रुद्राक्च सोने में मड़वा कर धारन कर सकते हैं आप हल्दी की माला या पुखराज भी पहन सकते हैं दोस्तों यह उपाय बेहत कारगर है पूरी शद्दा से करें एक सवा आठ रधी मुगाले मंगालवार की दिन भूज पत्र पर अनार की कलम से अश्टगंद से एक हनुमान यंत्र बनवार कर एक चोकी पर लाल कपड़ा बिचा कर ताम एकी प्लेट में इस्तावित करें मुगे को गंगा जल या सोच़जल से धो कर यंत्र के मध्ध में इस्तावित करें तेल का दीपक जलाएं और चमेली की दूप जलाएं फिर एक बार बैठकर हनुमान चालीशा का चववन बार पाठ करें फिर सुन्दरकांड का पाठ करें और फिर हनुमान चालीशा का चववन बार पाठ करें अंत में हनुमान जी की आर्तिकर बूने के लड्डू का भोग ल लेगा रवेवार को एक सराब की बोतल लाएं यह उसी ब्रांट की होने चाहिए जैसे कि वह वेक्ति पीता है बोतल को रवेवार के दिल किसी भी भेहरव के मंद्र में चड़ा दें पुजारी को कुछ रुपए दे कर पुनाय वापस ले लें पती की सूते समय जववन नश् फिलहाल इस वीडियों में बस इतना ही और ऐसी वीडियों के लिए चुड़े रहे हमारे चानल प्रेम की सकती से